Hello students, welcome to my YouTube channel. Please subscribe to my channel and press the bell icon for future notifications. Thank you.
Hello students, this is Ritu Sharma. आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे जो आपका रिसेंटली अभी प्री बोर्ड एग्जाम हुआ था उसके क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो ये जो है पेपर मैंने बेसिक वाला उठाया है, ऐसे ही हम स्टैंडर्ड वाले एक पेपर को भी जरूर यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे ये बेसिक और स्टैंडर्ड क्या है हम सबको पता लग गया है क्योंकि हम प्री बोर्ड दे चुके हैं। अभी तक आप क्लास 10th में हैं तो आप प्री बोर्ड दे चुके हैं अपना। तो क्लास 10th में इन्होंने मैथ्स को क्या है दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, एक बेसिक और एक स्टैंडर्ड। जिन लोगों को सिर्फ 10th तक ही मैथ्स पढ़नी है, उनको आगे मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं है या नहीं पढ़नी है, तो वो बेसिक वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अगर स्टैंडर्ड वाला किसने किया, जिनको आगे मैथ्स करनी है, या फिर आपके ऊपर डिपेंड करता है आप बेसिक मैथ्स लेते हैं या स्टैंडर्ड। थोड़ा बहुत फ़र्क रहेगा यहाँ पे क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड में, ज़्यादा कुछ नहीं रहेगा। क्वेश्चंस तो वही सिलेबस में से ही आना है ना सारा पेपर तो हमारा, ऐसा नहीं है कि अगर ये बेसिक पेपर है तो इसमें बिल्कुल ही बेसिक मतलब प्लस माइनस के क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो थोड़ा बहुत डिफरेंस रहेगा यहाँ पे आपके बेसिक के एग्ज़ाम में और स्टैंडर्ड के एग्ज़ाम में। अदरवाइज़ जो आपका सिलेबस है वो तो वही रहेगा भाई, सिलेबस तो चेंज नहीं कर देंगे ना ये लोग, आएगा वही आपका एनसीईआरटी से इनके भी क्वेश्चन आएंगे, स्टैंडर्ड वालों के भी एनसीईआरटी से, बेसिक वालों के भी क्वेश्चन आएंगे। तो चाहे वो स्टैंडर्ड का बच्चा हो या बेसिक का बच्चा हो, आपको पूरा सिलेबस अपना रिवाइज करना ही पड़ेगा। तो आज हम इस क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे जो कि आपको हेल्प करेगी एग्जाम में। अब मैं ये नहीं बोलूँगी कि यही क्वेश्चन उठ के सीधे आपके एग्जाम में आ जाएंगे, लेकिन क्वेश्चन तो भाई इसी टाइप के आएंगे ना, सिलेबस तो वही रहेगा आपका। तो इस क्वेश्चन पेपर को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। मैं कोशिश करूँगी कि एक ही क्वेश्चन से रिलेटेड उसके टाइप के और कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं वो आपके साथ डिस्कस कर सकूँ। और लास्ट क्लास में मैंने क्या बोला था, आपको क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है, आपको हमेशा क्वेश्चन पेपर पीछे से शुरू करना है। अब देखो ये 1 मार्क वाले क्वेश्चन होता है, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे यहाँ पे जो बहुत ईजिली हो जाते हैं। अब इस क्वेश्चन को आपको थोड़ा तो सॉल्व करना ही पड़ेगा ना कि इसका आंसर क्या आएगा। तो 1 मार्क वाले क्वेश्चन को भी हमें सॉल्व करना ही पड़ता है, ऐसा नहीं है कि 4 ऑप्शन है और हमने देखा कि हम एक टिक कर देंगे, तो यहाँ पे भी हमें वही करना पड़ता है। तो इससे बेटर है कि हम अपना टाइम अच्छे से स्ट्रेटेजी फॉलो करके चले और अपना क्वेश्चन कहाँ से शुरू करें, पीछे से। तो ये 40th question है। तो 40th question में आप देखो, 40th question में आपको दो चीज़ें दी हुई हैं, एक क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे और एक और करके भी एक क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे। तो आपकी मर्जी है, चाहे आप और वाला करें, और आपकी मर्जी है तो आप जो इसका बिना और वाला है मतलब पहले वाला जो क्वेश्चन है वो कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से और वाले से शुरू कर रही हूँ, एकदम पीछे से शुरू कर रहे हैं हम लोग। और आपको कोई एक ही क्वेश्चन करना है, दोनों में से एक ही करना है। ये नहीं कि आप ये दोनों क्वेश्चन आपको ये दोनों आते थे, आपने दोनों कर दिए आगे और पीछे वाला, तो आपको डबल मार्क्स मिल जाएंगे। नहीं, मार्क्स आपको उतने ही मिलेंगे। तो सबसे लास्ट क्वेश्चन में ये क्या बोल रहा है हमसे कि निम्न बारंबारता बंटन के लिए से अधिक प्रकार के का तोरण खींचिए तथा तोरण की सहायता से माध्य ज्ञात कीजिए। मतलब draw more than ogive for the following distribution and find the median of the distribution with the help of ogive. मतलब आपको इस distribution यहाँ पे जो टेबल दी हुई है आपको, इसके लिए आपको क्या बनाना है, more than ogive बनाना है, जो ग्राफ है आपका से अधिक प्रकार का तोरण बनाना है, और उसी ग्राफ की हेल्प से मीडियन या माध्यक भी आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। आपको अलग से उसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, ग्राफ की हेल्प से ही यहाँ पे क्या होता है, मीडियन को हम फाइंड कर सकते हैं।
तो देखो यहाँ पे हमें ये नॉर्मल टेबल दी हुई है, एक फ्रीक्वेंसी distribution टेबल। हमें यहाँ पे इसको क्या करना पड़ेगा, क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी distribution टेबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और वो भी हमारी कौन सी होनी चाहिए, मोर देन टाइप की होनी चाहिए, से अधिक प्रकार की होनी चाहिए। तो वो टेबल कैसे बनाते हैं, अब यहाँ पे आपको देखना है से अधिक मतलब कि मोर देन। अब देखो एक क्लास है यहाँ पे 45 टू 55, ठीक है, इसके अंदर ये 45 तो इंक्लूड होता है, लेकिन ये 55 इसके अंदर इंक्लूड नहीं होता। ये 55 कहाँ पे इंक्लूड होता है, ये नेक्स्ट वाली क्लास में इंक्लूड होता है जहाँ पे ये दोबारा से 55 लिखा हुआ है। तो 55 से कम और 45 या 45 से ज़्यादा वाले जितने भी नंबर होंगे उसको हम यहाँ पे इंक्लूड करते हैं, लेकिन ये जो लास्ट वाला अपर लिमिट होती है इसको हम यहाँ इंक्लूड ना करके नेक्स्ट वाली क्लास में क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं। तो अब इसने बोला कि हमें क्या करना है, इस टेबल को कन्वर्ट करना है। अब देखो यहाँ पे 55 से इस क्लास की अगर हम बात करें, इसके अंदर 55 से तो कुछ ज़्यादा है नहीं है ना, किससे ज़्यादा है, 45 से। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है यहाँ पे, 45 और मोर देन 45, या तो 45 और वो नंबर या 45 से क्या हो, ज़्यादा हो, यानी कि 45 या 45 सॉरी से अधिक। ओके, इसी तरीके से यहाँ पे क्या है, अब इस क्लास में देखो यहाँ पे 65 से कुछ भी ज़्यादा नहीं होगा, किससे होगा, 55 से होगा। तो सिमिलरली आपको लिखना है 55 और मोर देन 55, नेक्स्ट 65 और मोर देन 65, 75 और मोर देन 75, ऐसे ही 85, 95, 105 और 115, इसको हमने यहाँ पे ऐसे लिख लिया। ओके, अब नेक्स्ट क्या है चीज़ यहाँ पे हमारे पास फ्रीक्वेंसी दी हुई है, लेकिन हमें देखो वर्डिंग को देखना है। यहाँ पे इसने क्या बोला, 45 और मोर देन 45, ऐसे कितने, अगर ये मार्क्स यहाँ पे सपोज दिए होते हमें, तो ऐसे कितने बच्चे हैं जिनके मार्क्स 45 या 45 से क्या आए हैं, ज़्यादा आए हैं। अब देखो 55 किसी बच्चे के मार्क्स आए हैं 55 या 65 के बीच में, उसके मार्क्स भी क्या है 45 से ज़्यादा ही आए हैं ना। तो अगर यहाँ पे ये जितने भी मार्क्स हैं ये क्या है 45 या 45 से ज़्यादा ही हैं, तो हम इन सबको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे यहाँ पे। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे देखें 55 या मोर देन 55, अब ये 45 वाले तो इससे कम है, तो इन वाले मार्क्स को, ये 8 मार्क्स, ये जो 8 बच्चे हैं इन बच्चों को छोड़ के बाकी यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं उन सबके मार्क्स 55 से क्या आए हैं, ज़्यादा आए हैं। तो इस वाले केस में हम करते क्या है, मोर देन ओजाइव वाले केस में इन सबको हमें क्या करना है, पहले इन सबको ऐड करना है, फिर 8 को छोड़ के इन सबको ऐड करना है, फिर 9 5 को छोड़ के इन सबको ऐड करना है। तो बेटर है हम इसको नीचे से शुरू करें टाइम को बचाने के लिए। अब देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, ये I think आपको कैसे रखूँ मैं इसको, अभी I think दिख रहा होगा आपको ये। अब है यहाँ पे क्या है, ये मोर देन 45 या 45। अब यहाँ पे हम, मैंने जैसे बोला मोर देन ओजाइव बनाते टाइम हमें क्या करना है, नीचे से शुरू करना है, क्योंकि देखो यहाँ पे 115 या 115 से ज़्यादा कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके मार्क्स 115 या 115 से ज़्यादा आए हैं? ऐसे सिर्फ 3 बच्चे हैं जिनके मार्क्स क्या हैं, 115 या 115 से ज़्यादा आए हैं, तो 3 हो गया। अगर हम बात करें 105 की, तो यहाँ पे 105 से ज़्यादा कितने बच्चों के मार्क्स हैं? ये भी तो 105 से ज़्यादा है ना, तो 5 और 3, यहाँ पे 8 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके मार्क्स क्या आए हैं, 105 से ज़्यादा आए हैं, क्योंकि ये जो 3 बच्चे हैं इनके भी मार्क्स 105 से ज़्यादा आए हैं। अगेन 95 जब आप करोगे तो अब आपका कितना आया, सम 8 आया, क्योंकि हमने इन दोनों को ऐड कर लेना तो क्या आया, 8 आया। तो अब 6 में जो आपका 8 आया ना यहाँ पे, इसको डायरेक्ट आप ऐड कर सकते हो, तो 6 और 8 कितना हो जाएगा आपका 14। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या है हमारे पास 10, 6 और सॉरी 14 आया, 14 के बाद इसमें 10 को ऐड कर दो आप, तो ये कितना आ जाएगा आपका 24। फिर 24 में आप ये 4 को ऐड कर दो तो कितना आ गया 28, एंड 28 में आप 9 को ऐड करोगे तो कितना आएगा 37, एंड 37 में फिर 5 को ऐड करोगे तो कितना आएगा आपका 42, और 42 में 8 को ऐड करोगे कितना आ जाएगा 50 आ जाएगा। देखो यहाँ पर टोटल कितना था स्टूडेंट्स का, 50 था। स्टूडेंट्स तो 50 रहेंगे, मतलब सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके मार्क्स क्या है 45 या 45 से ज़्यादा आए हैं। तो यहाँ पे हम ऊपर, मतलब जब more than ogive बनाना हो तो सिंपल सी बात यह है आप नीचे से ऐड करना शुरू करें, जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा वाली क्लास मार्क्स दिए हुए वहाँ से आप नीचे से ऐड करना शुरू करें, तो हमारा क्या आ जाता है, ये CF निकल के आ गया। अब ये क्या आ गया हमारे पास, मोर देन CF आ गई, यानी कि से अधिक प्रकार की संचय बारंबारता। अब हमें क्या बनाना है, इसका ग्राफ बनाना है। तो ये हमारे पास टेबल आ गई इस तरीके से। अब ग्राफ बनाने के लिए आपको ग्राफ पेपर मिलेगा एग्जाम में, तो इस तरीके से ये ग्राफ पेपर होता है, ये नोटबुक है मेरी, एक पेपर आपको मिल जाएगा, इसकी शीट मिल जाएगी। अब ग्राफ पेपर पर आपको सबसे पहले क्या करना है, एक्सिस को ड्रॉ करना है। ये जो इसकी डार्क वाली लाइन होती है ना, कोई भी एक डार्क वाली लाइन ले लो साइड से, यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने एक्सिस को ड्रॉ करना है। तो ये हमारा इस तरीके से बन गया, ये एक्स एक्सिस हो गया और ये वाई एक्सिस हो गया। अब एक्स एक्सिस पे हम यहाँ पे लिखते हैं क्या, जो सपोज यहाँ पे जो हमें मार्क्स गिवन था या कुछ भी गिवन था, तो सबसे पहले हमारा क्या था, 45 था, तो इसके फर्स्ट लाइन पर हम यहाँ पे क्या लिख देंगे 45, फिर उसके बाद क्या है 55, और सिमिलरली कहाँ तक है 115 तक है। तो 45, 55, 65, 75, 85, 95, 105, 115, इस तरीके से इसको हमने लिख लिया। अब यहाँ पे क्या होता है, 0 होता है। अब देखो यहाँ पे 45 का गैप है और आगे हमने 10 10 का गैप लिया हुआ है इसमें। तो यहाँ पे हम एक, ये मैं पेन से बना रही हूँ ताकि आपको दिख जाए, आपको पेंसिल यूज़ करनी है। इस तरीके से हम क्या कर देते हैं, एक जिगजैग बना देते हैं ताकि यहाँ पे जो गैप है वो सिमिलर नहीं है, मतलब यहाँ से एक ह्यूज गैप है और फिर हमने उसके बाद 10 10 का गैप लिया है। ओके, अब आपको देखना है कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है मोर देन CF, इस वाले पे हम क्या दिखाएंगे। अब यहाँ पे जो भी आइटम था हमने वो दिखा दिया। अब आइटम क्या था, ये मार्क्स थे, डिस्टेंस थे, हाइट थी बच्चों की, हमें नहीं पता। तो यहाँ पे क्लास इंटरवल लिखा हुआ है, तो आप भी क्लास इंटरवल तो अब ये रहा नहीं, हमने कुछ भी डाल सकते हैं या इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद मोर देन CF है ये, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, मोर देन CF लिख सकते हैं आप यहाँ पे, मोर देन CF। Okay, अब हमें बनाना है ग्राफ। तो 45 या मोर देन 45 कितना है आपका, 50 है, तो 45 ये रहा। अब यहाँ पे हमने देखा क्या है, 50 तक ये जा रही है हमारी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, तो आप यहाँ पे 5 5 का गैप ले सकते हैं, 10 10 का भी गैप ले सकते हैं। तो 5 5 का ले रही हूँ मैं यहाँ पे, 5 10 15 20 25 30 40 50, सॉरी 5 5 से ये 10 में कन्वर्ट हो गया, ओके सॉरी, ये 35, ये 40, ये 45 और ये 50 ले लिया भाई हमने इस तरीके से। अब हमें करना है प्लॉटिंग। फर्स्ट पॉइंट है आपका 45, ओहो ये कुछ गलत हो गया इसके अंदर, सॉरी कुछ गलत नहीं हुआ, यहाँ पे हमने ये दो बार लिखा हुआ है, ओके। तो 45 से ज़्यादा 40 45 से अधिक कितने बच्चे ऐसे हैं, 50 बच्चे ऐसे हैं। तो 45 पे जाना है और हमें कहाँ पे मार्क करना है, 50 पे। ये 45 वाली लाइन हो गई और ये 50 वाला हो गया, कहाँ पे इंटरसेक्ट करना है, इस पॉइंट पे। तो एक पॉइंट हमें ये मिल गया। उसके बाद नेक्स्ट आपका 55 और 42, ये आपका 55 है और 42 कहाँ पे होगा, देखो हमने 5 5 का गैप लिया है ना, तो ये 40 हो गया आपका, फिर इसके दो लाइन ऊपर क्या हो जाएगा आपका 41, और इसके दो लाइन ऊपर यहाँ पे 42 होगा। मतलब ये जो लाइट जो लाइन दिख रही है ना बीच में आपको एक, ये क्या है 5 होता है यहाँ पे। मतलब अगर ये 40 है ये 45 है तो इनके बीच में क्या आता है 42.5 है ना, तो वो यहाँ पे होगा। तो हमें क्या लेना है 42 लेना, तो उस लाइन से भी एक पॉइंट नीचे, ये है आपका 42। फिर नेक्स्ट है आपका कितना 65 पे कितना है आपका 37। अब 65 पे जाएंगे और हम ढूंढेंगे 37 को। अब ये 30 है ये 35 है, तो यहाँ पे बीच में देखो 37.5 होगा, तो उसके एक पॉइंट नीचे क्या हो गया 37। नेक्स्ट क्या है आपका 75 पे 28, तो 75 ये रहा आपका और 28 कहीं होगा यहाँ, ये 25 और 28, देखो ये 27.5 है तो इसके एक ऊपर क्या है आपका 28 है। फिर क्या है हमारे पास 24 वाला, 85 पे कितना है 24 है, तो 85 ये रहा, यहाँ से हमने देखा 85 और हमें जाना है 24, तो ये 20, ये 22, ये 25 है ना, इसके दो लाइन नीचे क्या होगा 24। हम एक नंबर को इसकी ग्राफ की दो लाइन कंसिडर कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि एक बॉक्स के बीच में ना आपका जो पूरा ये स्क्वायर बनता है इसके बीच में 10 लाइनें होती हैं और हमने 5 5 का गैप लिया है, तो each line sorry 2 number count करने, 2 लाइन काउंट करने, तब हमें 1 नंबर देना है वहाँ पे। मतलब अगर 5 के बाद 6 है तो हमें 2 लाइन ऊपर जाना पड़ेगा इसके। तो अब नेक्स्ट क्या था हमारा 95 पे कितना है 14, तो ये 95 हो गया आपका और ये 15, 15 से 2 लाइन नीचे आपका ये हो गया आपका 14।
फिर उसके बाद क्या है हमारे पास 105, 105 के ऊपर कितना है, 8 है, तो 105 और 10 से यहाँ पे ये 8, यहाँ पे 4 लाइन नीचे क्या हो गया आपका, 8 हो गया। फिर उसके बाद 115 पे कितना है आपका, 3 है, तो 115 और हमें 3 जाना है ना, तो ये 2.5 और ये यहाँ पे 3 हो गया आपका। ओके, अब हमें क्या करना है, ओजाइव बनाने के लिए इनको फ्रीली मिला देना है इस तरीके से, कोई स्केल यूज़ नहीं करना होता हमें इसको मिलाने के लिए। और ये बन गया आपका ग्राफ, ये ओजाइव बन गया आपका। अब यहाँ पे आप लिख दें यहाँ पे कि ये क्या है, more than ogive. क्या है ये, more than ogive, यानी से अधिक प्रकार का तोरण, ये बन गया हमारे पास। ओके, तो ये आपका ओजाइव बन गया। अब ओजाइव बनाने के बाद इसने क्या बोला था हमसे, मीडियन भी फाइंड करो भाई with the help of graph या ओजाइव। तो मीडियन निकालने के लिए देखो सबसे पहले हम क्या करते थे, n/2, n क्या होता था, जो टोटल आपकी ऑब्जर्वेशन है। अब यहाँ पे हमारे पास टोटल कितना आ रहा था, 50 था। हमारे पास कितने स्टूडेंट्स थे टोटल, अगर ये मार्क्स दिए हुए थे या कुछ भी था, टोटल हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी थी, फ्रीक्वेंसी का टोटल कितना आ रहा था, 50। तो n क्या होता है यहाँ पे, फ्रीक्वेंसी का टोटल, तो n हमारा 50 है अपॉन में 2, तो n/2 कितना है, 25। अब आपको कुछ नहीं करना, जो आपका n/2 आ रहा है ना ओजाइव से मीडियन निकालने के लिए, जो भी आपका n/2 है उसको आपको देखना है कहाँ पे, n/2 जो आया आपको उसको देखना है आपको, जो आपने CF वाला कॉलम लिखा था ना, सॉरी ये वाई ग्राफ पे देखना है आपको, जो आपका n/2 आया उसको आपको कहाँ पे देखना है, वाई एक्सिस पे देखना है, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या लिखी थी, मोर देन CF लिखा हुआ है ना, इसी वाली लाइन में आपको देखना है। तो 25 कहाँ पे आपका, ये रहा 25। अब जो आपका n/2 जितना भी वैल्यू, अगर ये 27 होती तो हम 25 से थोड़ा सा ऊपर चले जाते, 27.5 से नीचे जो एक लाइन है यहाँ पे हमारा 27 होता, लेकिन हमारे यहाँ पे 25 वैल्यू आ रही है ना, तो 25 यहाँ से आपको जाना है यहाँ तक। फिर जैसे ही ये लाइन जो हमने क्या करा 25 देखा, यहाँ पे n/2 25, हम 25 से गए, जैसे ये लाइन आपकी इस ग्राफ को टच करने लगेगी वहीं से आपको क्या करना है, नीचे आना है एक्स एक्सिस की तरफ। तो यहाँ से जब आप नीचे आएंगे तो कुछ इस तरीके से ये आपका आ रहा है यहाँ पे ये। तो जब हम यहाँ तक गए इस पॉइंट तक, और वहाँ से हमें कहाँ जाना है, नीचे आ जाना है, तो जो आपका मीडियन होगा, अब ये जो पॉइंट था, ये पॉइंट जहाँ पे एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, यही क्या होता है हमारा मीडियन होता है। देखो ये 75 है और ये 85 है, अब इनके बीचों बीच में ये कट कर रहा है, तो 75 और 85 के बीच में क्या आता है, 80। तो इस वाले केस में जो हमारा मीडियन हो गया वो कितना हो गया, 80, और इस तरीके से हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर इसी टेबल में ये हमसे बोलता, I hope ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा, अगर ये क्वेश्चन क्लियर हो गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर ये क्वेश्चन आपको इसमें बोल देता less than ogive बनाओ, क्या बनाओ, less than ogive, तो less than ogive में हम क्या करते हैं यहाँ पे, तो वो कैसे बनाते हैं देखो। अब यहाँ पे हम अगर लेस देन की बात करें, अब यहाँ पे 45 से लेस देन तो कुछ है नहीं ना, इसके नीचे हम क्या बोल रहे हैं 45 से ज़्यादा या 45 या 55 से कम, तो इसमें 45 से तो कुछ कम है ही नहीं, तो लेस देन की बात ही नहीं आती। यहाँ पे किससे कम है, 55 से। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, लेस देन 55, यानी कि 55 से कम। लेस देन 55 का मतलब क्या है, 55 से कम। अब ये 55 से कम लिख लिया हमने ऐसे ही। अब यहाँ पे देखो हमने एक वर्ड यूज किया था 45 और मोर देन 45, या तो 45 हो, सॉरी, या तो 45 हो या 45 से क्या हो, ज़्यादा हो। लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ क्या लिख रहे हैं, लेस देन 55। हम यहाँ पे ये नहीं लिखेंगे 55 और लेस देन 55, क्यों? क्योंकि 55 इसके अंदर इंक्लूड ही नहीं होता, 45 तो इसके अंदर इंक्लूड होता है ना, इसलिए हमने लिखा था 45 और लेस देन 45। लेकिन इसके अंदर ये इंक्लूड ही नहीं होता भाई 55, तो यहाँ पे सिर्फ हम क्या लिखेंगे, लेस देन 55। तो ये लेस देन 55, फिर उसके बाद कितना है आपका 65, तो ये आ गया आपका लेस देन 65, 75, 85, 95, 105, 115 और 125, इस तरीके से हो गया आपका। अब यहाँ पे आपको देखना है ऐसे कितने बच्चे जिनके मार्क्स जो है लेस देन 55 हैं, तो 8 यही तो बच्चे ऐसे ना जिनके मार्क्स क्या है, लेस देन 55 हैं। तो यहाँ पे हमारी जो लेस देन CF है से कम प्रकार की संचय बारंबारता, वो सबसे पहले क्या आ गई आपकी 8 आ गई। फिर लेस देन 65 कितने बच्चे ऐसे जिनके मार्क्स 65 से भी कम हैं, तो ये 5 बच्चे तो हैं जो इस ग्रुप के हैं जिनके मार्क्स 65 से कम है, लेकिन ये 8 बच्चे क्योंकि इनके मार्क्स तो 55 से भी कम थे ना भाई, तो इनके मार्क्स 65 से भी तो कम हुए, तो हम इन दोनों को इसमें क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, और ये क्या आ गया हमारे पास 13। फिर 75 में ये सारे ही आ जाएंगे, तो हमें इन तीनों को अलग से ऐड करने की जरूरत नहीं है, हमारे पास 13 आ गए थे ना इन दोनों को ऐड करके, तो इसी में आप 9 को ऐड कर दो, कितना आ जाएगा 22। फिर उसमें 4 को ऐड कर दो, ये आ गया 26। फिर 10 को ऐड कर देंगे, ये आ गया 36। फिर ये 6 को ऐड करोगे, ये आ गया आपका 42। फिर 5 को ऐड करोगे 48, और ये आ गया आपका 50। जितना टोटल है ना वो आपका 50 है ना यहाँ पर टोटल स्टूडेंट्स का, तो वही टोटल आपका यहाँ पे भी आना चाहिए, अदरवाइज क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो जैसे हमने more than ogive बनाया ना, अब आपको क्या करना है ग्राफ पे, पहले हमने यहाँ पे 45 से शुरू किया था, अब आप यहाँ पे किससे शुरू करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या है 55 है, तो अब आप यहाँ पे किससे शुरू करेंगे, 55 से। 45 की जगह यहाँ पे आप क्या लिखेंगे 55, 65, 75 इस तरीके से। और जो भी आपके पॉइंट है, जैसे 55 पे क्या है 8 है, तो यहाँ पे 55 यहाँ पे रहेगा आपका, यहाँ पे भी आप यहाँ से देखोगे 8, तो more than ogive आपका इस तरीके से जाता है और लेस देन ogive हमेशा आपका इस तरीके से जाएगा। अगर लेस देन ogive में भी आपको क्या करना हो, मीडियन निकालना हो, तो जैसे हमने यहाँ पे कहते हैं ना n/2 25 आया था, तो ऐसे ही उसमें भी आप 25 से ऐसे नीचे जाएंगे, 25 से लेके जहाँ पे वो ग्राफ लेस देन ग्राफ को टच करने लगेगा वहीं से आप क्या आ जाओगे, नीचे आ जाओगे। और जो भी जहाँ पे भी वो आपको एक्स एक्सिस को कट कर रहा होगा ना, वो क्या होगा हमारा मीडियन होगा। मीडियन वहाँ पे भी अगर चाहे इसमें लेस देन ogive बोलता है या मोर देन बोलता है, मीडियन आपका 80 ही आएगा, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन तो सेम ही है ना भाई, तो मीडियन आपका 80 ही आएगा इसके अंदर भी। I hope ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, more than ogive और less than ogive. More than ogive में अगर आपको सिंपल टेबल क्या दी हुई है, पहले कम फिर ज़्यादा फिर ज़्यादा फिर ज़्यादा, तो more than ogive में आपको नीचे से ऐड करना है और लेस देन ogive में आपको ऊपर से ऐड करना है। More than ogive में हम लोअर लिमिट्स को लिखते थे क्योंकि इनसे कम यहाँ पे कुछ नहीं होता, इनसे ज़्यादा होता है, लेकिन लेस देन ogive में हम अपर लिमिट्स को लिखते हैं। तो आपको I think ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में हम एक ही क्वेश्चन हो पाया, थोड़ी लंबी वीडियो हो गई एक्चुअली। नेक्स्ट क्लास में हम इसके बाकी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। Thank you.